मित्रों जय माता दी। आप देख रहे हैं Dharma Shiksha. Dharma Shiksha में रोज की तरह एक बार फिर से मैं हाजिर हूँ आज का संपूर्ण राशिफल लेकर। ये संपूर्ण राशिफल है रविवार यानी कि 18 जुलाई 2021 का। अगर आज के पंचांग की बात करें तो आज है विक्रम संवत 2078 आषाढ़ मास शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि। नवमी तिथि आज रात्रि के नौ बजकर पच्चीस मिनट तक रहने वाला है, तदुपरांत फिर दसवीं तिथि आरंभ हो जाएगा। नक्षत्र स्वाति रहने वाला है। स्वाति नक्षत्र आज रात्रि के दस बजकर दस मिनट तक रहेगा, तदुपरांत फिर विशाखा नक्षत्र आरंभ हो जाएगा। व्रत त्योहार में आज ऐसा कुछ नहीं है। मित्रों अगर आपको आज का पंचांग और भी विस्तार जानना है, एक एक मुहूर्तों के बारे में जानना है, तो डिस्क्रिप्शन में आज का पंचांग का लिंक दिया हुआ है, वहां जाकर आप आज का पंचांग विस्तार पूर्वक जान सकते हैं, एक एक मुहूर्तों में जान सकते हैं। आज के संपूर्ण राशिफल के वीडियो में हम जानने वाले हैं कुल 12 राशियों का आज का राशिफल। साथ ही हम जानेंगे आज का शुभ समय, अशुभ समय, दिशाशूल, शुभ खाद्य, राशि अनुसार कौन सा खाद्य पदार्थ आपके लिए शुभ रहेगा, राशि अनुसार कौन सा रंग शुभ रहेगा और राशि अनुसार कौन सा अंक यानी कि आपके लिए आज का लकी नंबर क्या रहने वाला है। तो वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहिए, संपूर्ण राशिफल का लाभ उठाइए। राशिफल का वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक करें, कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। मित्रों आज के 12 राशि का राशिफल आपको बताना आरंभ करूं उससे पहले आइए एक नज़र डालते हैं आज के ग्रहों की स्थिति पर, क्योंकि ग्रहों की स्थिति पर पूरा का पूरा राशिफल निर्भर करता है। आज राहु वृष राशि में, बुध मिथुन राशि में, सूर्य मंगल के साथ कर्क राशि में, शुक्र सिंह राशि में, चंद्रमा तुला राशि में, केतु वृश्चिक राशि में, शनि मकर राशि में, गुरु kumb राशि में विराजित है। तो इन्हीं सभी ग्रहों का मिला हाल आज के राशिफल में हम जानने वाले हैं। तो आइए बात करेंगे पहली राशि मेष राशि की। मेष राशि में चंद्रमा आज सातवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आप अपने कामों में व्यस्त रहेंगे। आज आप पर काम का लोड ज़्यादा रह सकता है। आज अपने क्रोध पर नियंत्रण भी रखें या क्रोध आपको हानि करा सकता है। बेरोजगार जातकों को किसी मित्र के सहयोग से आज नौकरी लग सकती है। परिवार की किसी विशेष चिंता का समाधान आज हो सकता है। सरकारी कार्यों से आपको सफलता मिलेगी। व्यापार और धन की बात करें तो व्यापार में कोई नई योजना आपकी बन सकती है आज, जिससे आपको फायदा होगा। आज आप लेन देन में सावधानी बरतें, निवेश किसी अनुभवी लोग के सलाह विचार से ही करें। व्यापार धन के बाद बात करेंगे विद्यार्थी की। विद्यार्थियों का मन आज पढ़ाई में कम लगेगा। कुछ विद्यार्थी आज अपने परीक्षा परिणाम से आज असहमत भी रह सकते हैं। स्वास्थ्य की बात करें, सांस से संबंधित कुछ परेशानी रह सकती है, अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। प्रेम संबंध की बात करें तो आज जीवन साथी से अनबन होने की संभावना बन रही है, तो अपने आप पर नियंत्रण रखें, संबंध अच्छे बना के रखें। आज के दिन चांदी के बर्तन में खीर खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग गुलाबी रंग, लकी नंबर आज का एक रहेगा। बात करेंगे वृष राशि की। वृष राशि में चंद्रमा आज आठवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप बात करने की आपकी कला से आपके रुके हुए और बिगड़े हुए काम आज बन सकते हैं। सीधी बात कहेंगे तो आपको फायदा होगा। नए कामकाज की प्लानिंग हो सकती है। आज के किसी दस्तावेज पर अगर हस्ताक्षर करते हैं तो सोच समझ कर करें।
पैसे या फिर परिवार से जुड़ी हुई परेशानियां आ सकती है। मन में घबराहट रह सकती है। विवादों से आपको बचना चाहिए। बात करेंगे व्यापार और धन की, तो व्यापार में उतार चढ़ाव आ सकते हैं, खर्च आपका बढ़ सकता है, पैसे की दिक्कत बनी रह सकती है। विद्यार्थी की बात करें, विद्यार्थियों के लिए आज कुछ सीखने का अच्छा अवसर बनेगा। वाणिज्य के विद्यार्थियों के लिए सफलता के योग भी बनेंगे। स्वास्थ्य की बात करें तो मानसिक अशांति बनी रह सकती है, किसी प्रकार की चिंता आपको रह सकती है। साथ ही थकान और आलस्य भी बना रहेगा। प्रेम संबंध की बात करें, जीवन साथी के साथ आपका दिन अच्छा बीतेगा। जीवन साथी से सम्मान और प्यार की प्राप्ति होगी। आज के दिन मूंग की दाल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग ब्राउन कलर, लकी नंबर आज का सात रहेगा। बात करेंगे मिथुन राशि की। मिथुन राशि में चंद्रमा आज नौवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपकी जिम्मेदारियां बढ़ सकती है और आप इस बढ़ी हुई जिम्मेदारी का निर्वाह भी अच्छे ढंग से कर पाएंगे। आसपास के लोग इसके कारण आपकी प्रशंसा करते हुए दिखेंगे। मकान या काम करने के जगह के विषय में बदलाव का मन आपका हो सकता है। आपका पूजा पाठ में भी मन लगेगा। वाहन या जमीन खरीदने के योग भी बन सकते हैं। आज आप मानसिक शांति का अनुभव करेंगे। जो आप कला के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं उनके लिए विदेश यात्रा के योग भी बन सकते हैं। व्यापार और धन की बात करें तो व्यापार या नौकरी में आपको आज फायदा होगा। कहीं अगर आपने पैसे निवेश कर रखे हैं तो फायदे आपको वहां से भी हो सकते हैं। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन अच्छा रहने वाला है। कुछ अध्ययन करने का अवसर आपको प्राप्त होगा। जो विद्यार्थी इंजीनियरिंग के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं उन्हें ज़्यादा मेहनत भी करना पड़ सकता है। स्वास्थ्य की बात करें, सांस से संबंधित कोई बीमारी या मौसमी रोग होने की संभावना बन रही है तो सावधान रहें। आज आपकी मानसिक शांति अस्थिर रह सकती है। किसी प्रकार की चिंता उत्पन्न हो सकती है। प्रेम संबंध की बात करें, प्रेम संबंधों के लिए आज के दिन अच्छा रहने वाला है। जो तक अविवाहित हैं उनके लिए विवाह का प्रस्ताव या विवाह का योग आज बन सकता है। आज के दिन चावल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग ऑरेंज कलर, लकी नंबर आज का छः रहेगा। बात करें कर्क राशि की। कर्क राशि में चंद्रमा आज दसवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आपकी रहन सहन की स्थिति में सुधार आ सकता है। कुछ सामाजिक कार्य करने का अवसर भी प्राप्त हो सकता है। आज अपना काम आप जितनी भी विनम्रता से करेंगे उतना ही आपको फायदा होगा। वाणी पर अपने नियंत्रण रखें। किसी से भी वाद विवाद हो सकते हैं। आपके यहाँ किसी मेहमान का आगमन हो सकता है। आपके बच्चों का सहयोग भी आपको भरपूर मिलेगा। किसी महत्वपूर्ण व्यक्ति से आज आपकी मुलाकात हो सकती है। लंबी यात्रा करने से बिल्कुल बचें। व्यापार और धन की बात करें तो आपकी आय में बढ़ोतरी होगी, साथ ही खर्च भी आपके बढ़ेंगे। आपके बचाए हुए पैसों में कमी आ सकती है। आज विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों को थकान आलस्य महसूस हो सकता है। इन दोनों पर विजय प्राप्त करने की कोशिश करें, सफलता आपको तभी मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। पेट संबंधी छोटी मोटी बीमारियों से पीड़ित रह सकते हैं। गैस हो सकता है तो बाहर के खाने से बचें, इससे आपका स्वास्थ्य खराब हो सकता है। प्रेम संबंध की बात करें तो आज अपने जीवन साथी के साथ ज़्यादा समय बिताएं, कहीं घूमने जाएं, इससे आपके संबंध बेहतर होंगे। आज के दिन अगर गेहूं से बनी हुई चीज़ें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग रहने वाला है पीला रंग, लकी नंबर आज का नौ रहेगा।
बात करेंगे सिंह राशि की। सिंह राशि में चंद्रमा आज ग्यारहवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप परिवार में लड़ाई झगड़े का माहौल बन सकता है, तो आपस में सामंजस्य बना के रखें। मित्रों का भरपूर सहयोग मिलेगा। आज आप अपने मन की बात किसी से शेयर ना करें। बातें शेयर करने के लिए अगर करना ही है तो किसी अनुभवी लोग की सलाह जोड़ लें। आज हो सकता है आपकी गतिविधियों पर कोई और भी नज़र रख रहा हो, तो सावधान रहें, अपनी हर रोज की आदतों से बचें। माता पिता का भी आज आपको भरपूर सहयोग प्राप्त होगा। व्यापार और धन की बात करें तो नौकरी करने वाले लोगों के लिए आज का दिन सामान्य रहने वाला है। व्यापारियों को व्यापार में सफलता मिलेगा। आपका आर्थिक बजट आज थोड़ा डगमगा सकता है, तो अपने खर्चों पर नियंत्रण रखें। आज आपके खर्च ज़्यादा हो सकते हैं। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों का मन पढ़ाई में लगेगा। जो विद्यार्थी मेहनत करेंगे उन्हें सफलता जरूर मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें, स्वास्थ्य की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए बढ़िया रहने वाला है। सुबह सुबह अंकुरित अनाज खाएं, इससे आपका पेट साफ रहेगा और स्वस्थ भी आप रहेंगे। प्रेम संबंध की बात करें, प्रेम संबंधों के लिए आज के दिन मिला जुला रहेगा। जीवन साथी से कुछ वाद विवाद हो सकते हैं, तो आज के दिन थोड़ा संभल कर बोलें, मधुर वाणी बोलें, विवादों से बचें। आज के दिन चांदी के बर्तन में खीर खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग सुनहरा रंग, लकी नंबर आज का चार रहेगा। बात करें कन्या राशि की। कन्या राशि में चंद्रमा आज बारहवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज के दिन आप अपने करियर में बदलाव करने का विचार कर सकते हैं। आज का बनाया हुआ योजना आपको आने वाले दिनों में सफलता की प्राप्ति करा सकता है। जो तक मकान या भूमि खरीदने का प्रयास कर रहे हैं उनकी खोज पूरी हो सकती है। आज पूरे दिन आप अपने पारिवारिक काम में व्यस्त रह सकते हैं। धार्मिक कार्य और पूजा पाठ में भी आपका मन लगेगा। कुछ समय का उपयोग आप अपने पूजा पाठ के लिए कर सकते हैं। आज आपको मित्रों का सहयोग भी प्राप्त होगा। व्यापार और धन की बात करें अगर, तो कहीं पैसे निवेश करते समय आज के दिन सावधानी बरतने की जरूरत है आपको। निवेश किसी अनुभवी लोग की सलाह से ही करें। आज के दिन खर्च आपके बढ़ सकते हैं, साथ ही जमा किए हुए पैसों में कमी आ सकती है, लेकिन आय के स्रोतों में बढ़ोतरी संभव है। विद्यार्थी की बात करें, विद्यार्थियों के लिए आज के दिन अच्छा रहने वाला है। विद्यार्थीगण अपने बीते हुए समय में जितना भी मेहनत किए होंगे उसका फल उनको अब मिले सकता है। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, लेकिन आप अपने माता के स्वास्थ्य का भी ध्यान रखें, क्योंकि उनका स्वास्थ्य थोड़ा डगमगा सकता है आज, तो उनका ध्यान रखने की आवश्यकता है। प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंधों के लिए आज के मध्यम रहने वाला है। जीवन साथी के साथ कुछ हल्की नोकझोंक हो सकती है, लेकिन सब कुछ बाद में सामान्य भी हो जाएगा। आज के दिन चावल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग लाल रंग, लकी नंबर आज का आठ रहेगा। बात करेंगे तुला राशि की। तुला राशि में चंद्रमा आज प्रथम स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज अगर आप नौकरी करते हैं तो आपको अपने से बड़े अधिकारियों का सहयोग प्राप्त होगा। आज आप मधुरवाणी बोलिए, मीठा बोलिए, आपके सारे काम बनते रहेंगे। आज के दिन आपको अपने पिता का भरपूर सहयोग प्राप्त होगा, आपका मनोबल भी बना रहेगा।
आज आपको सलाह दी जाती है कि अपनी भावनाओं पर नियंत्रण रखें, किसी से भी अपने दिल की बात शेयर ना करें, खास करके ऐसी कोई बात जो आपको हानि पहुंचा सकता हो। व्यापार और धन की बात करें तो आर्थिक दृष्टि से आज के दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है। आज नए व्यापार के लिए आपका दिन अच्छा रहने वाला है। व्यापार में लाभ होगा, आमदनी आपकी बढ़ेगी और बचत भी आपकी आज बढ़ेगी। आज आपको आय के नए स्रोत विकसित करने में भी सफलता मिल सकती है। नए वस्त्र और आभूषण खरीदने के योग भी बन रहे हैं आपके लिए। विद्यार्थी की बात करें, विद्यार्थियों के लिए आज का दिन थोड़ा नकारात्मक रह सकता है। आपको आलस्य और निंद्रा आ सकती है, तो आलस्य और निंद्रा का त्याग कर इन दोनों पर विजय प्राप्त करें और अपने पढ़ाई पर ध्यान लगावें। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपका स्वास्थ्य सामान्य रहेगा, लेकिन अपने पिता के स्वास्थ्य का ध्यान रखें क्योंकि उनका स्वास्थ्य थोड़ा डगमगा सकता है, तो उनका ख्याल रखने की आवश्यकता है। प्रेम संबंध की बात करें पति पत्नी के बीच किसी प्रकार की गलतफहमी दूर हो सकती है। दाम्पत्य जीवन आपका अच्छा रहेगा। आज के दिन मसूर की दाल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग सुनहरा रंग, लकी नंबर आज का नौ रहेगा। बात करेंगे वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि में चंद्रमा आज दूसरे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज किसी धार्मिक यात्रा पर जाने के योग आपके बन सकते हैं। आपकी कोई महत्वाकांक्षा पूरी हो सकती है। आज के दिन आप व्यस्त रहेंगे, किसी फालतू के काम के कारण आपका समय बर्बाद हो सकता है, तो इस बात का ध्यान जरूर रखें। आप अपना समय कार्य क्षेत्र में ही लगावें। आज आपके लिए अनुकूल स्थिति बनी रहेगी। आज आप मन की करने की कोशिश करेंगे। व्यापार और धन की बात करें तो व्यापार में जोखिम लेने से आपको बचना होगा। किसी को अगर आपने पैसे उधार दे रखे हैं तो पैसे वहां से भी मिल सकते हैं। जो आज तक दलाली का काम करते हैं उन्हें आज नुकसान हो सकता है। आज आपका खर्च आपके आय से अधिक हो सकता है। विद्यार्थी की बात करें, विद्यार्थियों के लिए आज के दिन मध्यम रहेगा। मेहनत से कम आपको सफलता की प्राप्ति होगी, फिर भी मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी बिल्कुल न रखें। स्वास्थ्य की बात करें तो किसी पुराने रोग से छुटकारा मिल सकता है। स्वास्थ्य आपका अच्छा रहेगा, फिर भी अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। प्रेम संबंध की बात करें तो आज अपने जीवन साथी के व्यवहार से सावधान रहें। अचानक से कोई प्रतिक्रिया ना दें, रिश्तों में से खटास उत्पन्न हो सकती है। आज के दिन अरहर की दाल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग लाल रंग, लकी नंबर आज का आठ रहेगा। बात करेंगे धनु राशि की। धनु राशि में चंद्रमा आज तीसरे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपके आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होगी। ऑफिस के कुछ महत्वपूर्ण कार्य आज आपको करने पड़ सकते हैं। आज अगर आप अच्छी योजना बनाकर कड़ी मेहनत करेंगे तो आपको सफलता मिलेगी। धैर्य रखें, मन खुश होगा आपको, संतान की तरफ से कुछ अच्छी खबर भी मिलेगी। आज अगर घर में कोई धार्मिक कार्य करेंगे तो उसमें आपको सफलता मिलेगी। व्यापार और धन की बात करें तो आय के स्रोतों में बढ़ोतरी होगी। नौकरी में भी तरक्की हो सकती है, लेकिन साथ ही ऑफिस में वाद विवाद की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। वस्त्रों के खरीद में आपके पैसे खर्च हो सकते हैं। कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो परिवार में खुशहाली का वातावरण बना रहेगा। विद्यार्थी की बात करें, जो आज तक मेडिकल के विद्यार्थी हैं उनके लिए आज का दिन अच्छा रहने वाला है, उनको सफलता मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए बढ़िया रहने वाला है, फिर भी अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। प्रेम संबंध की बात करें तो आज अपने जीवन साथी की भावनाओं का ख्याल रखें। आज आपके जीवन साथी ज़्यादा भावुक हो सकते हैं। आज के दिन लोहे के बर्तन में खाना पकाएंगे, खाना खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग ऑरेंज कलर, लकी नंबर आज का चार रहेगा।
बात करेंगे अब मकर राशि की। मकर राशि में चंद्रमा आज चौथे स्थान में विराजित है। मकर राशि में चंद्रमा आज चौथे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपके सोचे हुए कार्य पूरे हो सकते हैं। साथ ही अपने परिजन आपके आज नाराज हो सकते हैं आपसे। आज वाहन सावधानी पूर्वक चलाएं, दुर्घटना हो सकती है आपकी। आज आपकी भावनाएं आप पर हावी भी हो सकती है, जिसके कारण आपके बिगड़े हुए काम भी और बिगड़ सकते हैं और बने हुए काम भी बिगड़ेंगे। तो अपनी भावनाओं को नियंत्रण में रखें। नए वाहन खरीदने का मन आपका बन सकता है। मकान भूमि का सुख मिलेगा। जो तक खेलकूद से संबंध रखते हैं उन्हें सफलता मिल सकती है। महिला जातकों के लिए आज उन्नति का अच्छा अवसर भी बनेगा। व्यापार और धन की बात करें तो व्यापारियों के लिए आज का दिन सामान्य रहने वाला है। निवेश करेंगे तो फायदे में रहेंगे। पैतृक संपत्ति मिलने के योग बन रहे हैं। महिला जातकों के आय में वृद्धि होगी। विद्यार्थी की बात करें, जो आज तक मेडिकल के विद्यार्थी हैं उनके लिए आज का समय अच्छा रहेगा, उनको सफलता मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपके सिर में थोड़ा दर्द रह सकता है, लेकिन कुल मिलाकर आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। प्रेम संबंध की बात करें तो आज जीवन साथी के साथ कहीं घूमने जाने का प्रोग्राम आपका बन सकता है और यह आपके प्रेम संबंध के लिए अच्छा रहेगा। आज के दिन तला हुआ भोजन करेंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग ब्राउन कलर, लकी नंबर आज का पाँच रहेगा। बात करें कुंभ राशि की। कुंभ राशि में चंद्रमा आज पांचवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आप घर तथा ऑफिस दोनों की जिम्मेदारियां अच्छे से निभा पाएंगे। आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा। आज आपका ज़्यादातर समय आपके शुभ चिंतकों के साथ बीतेगा। किसी से कुछ उपहार की प्राप्ति हो सकती है। कहीं यात्रा पे जाने के योग बन सकते हैं। किसी पर भी अपनी बातें थोपने की कोशिश ना करें, यहाँ से आपको नुकसान हो सकता है। व्यापार और धन की बात करें तो आज आपको व्यापार में कड़ी प्रतियोगिता का सामना करना पड़ सकता है। बड़े निवेश करने से बचें। जो तक नौकरी कर रहे हैं उनके लिए आज का दिन अच्छा रहने वाला है। नौकरी में परिवर्तन की संभावना बन सकती है। उच्च पद की प्राप्ति आपको हो सकती है। आपकी आय में वृद्धि होगी। विद्यार्थी की बात करें, विद्यार्थियों के लिए आज का दिन सामान्य रहेगा। मेहनत करें, सफलता मिलेगी आपको। स्वास्थ्य की बात करें, पेट से संबंधित दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। आज कुछ मसालेदार खाने और बाहर के खाने से बचें, इससे आपका स्वास्थ्य खराब हो सकता है। प्रेम संबंध की बात करें, प्रेम संबंधों के लिए आज के अच्छा रहने वाला है। जीवन साथी का सहयोग और प्यार आपको मिलेगा। जीवन साथी के सहयोग से आपके काम भी बनेंगे। आज के अरहर की दाल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग बैंगनी रंग, लकी नंबर आज का तीन रहेगा। बात करेंगे मीन राशि की। मीन राशि में चंद्रमा आज छठे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपके कोई राज सार्वजनिक हो सकते हैं, तो सचेत रहें। आज किसी पर आक्रामक होने के बजाय शांति से काम लें। आपके दोस्तों का सहयोग आपको प्राप्त होगा। परिश्रम ज़्यादा करना पड़ सकता है। आज वाहन चलाते समय भी सावधानी बरतें। व्यापार और धन की बात करें तो आपकी आय में वृद्धि होगी। बच्चों से जुड़े मामले में पॉजिटिव रहेंगे तो आपको फायदा होगा। व्यापार में आज आपकी स्थिति अच्छी बनी रहेगी। विद्यार्थी की बात करें, विद्यार्थियों को आज सफलता की प्राप्ति होगी। ज़्यादा मेहनत करना पड़ सकता है। जो विद्यार्थी कॉमर्स के फील्ड के हैं उन्हें मेहनत से ज़्यादा फल की प्राप्ति भी हो सकती है। स्वास्थ्य की बात करें तो महिला जातकों को अपने स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहना होगा। अपने जीवन साथी के स्वास्थ्य का ध्यान रखें।
प्रेम संबंध की बात करें आज अपने जीवन साथी को समय दें। जीवन साथी के साथ कहीं घूमने जाने का प्रोग्राम बन सकता है और यह आपके प्रेम संबंध के लिए अच्छा भी रहेगा। आज के दिन मसूर की दाल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग पीला रंग, लकी नंबर आज का चार रहेगा।
तो मित्रों ये था आज के बारह राशि का राशिफल। अब जान लेते हैं आज का शुभ समय। आज का शुभ समय यानी कि गुलिक काल रहने वाला है दिन के तीन बजकर तिरपन मिनट से लेकर पाँच बजकर छत्तीस मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य आरंभ करेंगे उसमें आपको सफलता हाथ लगेगी। आज का अशुभ समय यानी कि राहु काल रहने वाला है शाम के पाँच बजकर छत्तीस मिनट से लेकर सात बजकर उन्नीस मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य करने से बिल्कुल बचें, आपको असफलता हाथ लग सकती है। दिशाशूल आज पश्चिम दिशा में है। पश्चिम दिशा में किसी भी खास प्रयोजन से यात्रा ना करें, यहाँ पे नुकसान हो सकता है आपको। शुभ खाद्य आज का पान रहने वाला है। पान का छोटा टुकड़ा भी खाकर यात्रा आरंभ करेंगे, किसी नए कार्य को करेंगे, उसमें आपको सफलता मिलेगी। तो मित्रों ये था आज का संपूर्ण राशिफल। कल के संपूर्ण राशिफल के लिए जुड़े रहें Dharma Shiksha के साथ और देखते रहिए Dharma Shiksha. जय माता दी।